राधे राधे एवरीवन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे 2024 में वैशाख अमावस्या किस दिन पड़ रही है, 7 मई या फिर 8 मई। इसके साथ ही आप जानेंगे वैशाख अमावस्या वाले दिन भूल कर भी हमें क्या आठ काम नहीं करने चाहिए। आइए जानते हैं। हिंदू धर्म में अमावस्या तिथि बहुत मायने रखती है दोस्तों। अमावस्या तिथि पितरों को समर्पित है। इस दिन पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए तर्पण, पिंडदान और श्राद्ध कर्म किए जाते हैं दोस्तों। इतना ही नहीं, इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करना बेहद शुभ माना गया है। इससे आपको आरोग्य और मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी वैशाख का पावन महीना चल रहा है। चलिए जानते हैं वैशाख अमावस्या की सही तिथि क्या है दोस्तों। अमावस्या तिथि का आरंभ 7 मई को सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर होगा दोस्तों, और अगले दिन 8 मई को सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट पर समाप्ति होगी। उदया तिथि के आधार पर वैशाख अमावस्या 8 मई दिन बुधवार को मनाई जाएगी। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान व दान का कार्यक्रम किया जाता है। मैं आपको बता दूं कि अमावस्या पर स्नान दान बहुत महत्व होता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है। स्नान ब्रह्म मुहूर्त में करना सबसे उत्तम होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार वैशाख अमावस्या पर पवित्र नदियों में स्नान, दान, जप, तप, पिंड दान, पितरों को तर्पण आदि धार्मिक कार्यों के लिए बेहद शुभ माना गया है। इस दिन पितरों के नाम का श्राद्ध और तर्पण करने वालों को आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता है और पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है। वैशाख अमावस्या को काल सर्प दोष को दूर करने के लिए भी बेहद उत्तम माना गया है। लेकिन ध्यान रहे कि इस शुभ दिन पर तामसिक चीजों का सेवन करने से हमें दूर रहना है। आइए दोस्तों, अब आपको बताते हैं वैशाख अमावस्या पर भूल कर भी हमें क्या आठ काम नहीं करने चाहिए। पहला नंबर है, शास्त्रों के अनुसार वैशाख अमावस्या के दिन बुरी आत्माएं सक्रिय हो जाती हैं और व्यक्ति को नुकसान पहुंचा सकती हैं। इसलिए किसी भी व्यक्ति को इस दिन कब्रिस्तान या शमशान घाट के आसपास से गुजरने से बचना चाहिए। दूसरा नंबर है, वैशाख अमावस्या के दिन सुबह जल्दी उठना चाहिए। स्नान और पूजा से पहले इस दिन कुछ भी खाना नहीं चाहिए। तीसरा नंबर है, गरुड़ पुराण में बताया गया है कि वैशाख अमावस्या के दिन संबंध बनाने की वजह से जन्मे बच्चों को जीवन भर सुख नहीं मिलता है। इसलिए किसी भी महिला और पुरुष को इस दिन संबंध बनाने से बचना चाहिए दोस्तों।
चौथा नंबर है, इस दिन अपने घर और आसपास शांति बनाए रखने की कोशिश करें। किसी भी तरह की कलेश, लड़ाई झगड़े का हिस्सा बनने से बचें। किसी से भी व्यक्ति का, किसी भी व्यक्ति का अपमान बिल्कुल भी ना करें। पांचवा नंबर है, वैशाख अमावस्या के दिन स्नान का खास महत्व होता है। इस दिन स्नान के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें, लेकिन स्नान से पहले मौन रहने की कोशिश करें। छठा नंबर है, वैशाख अमावस्या के दिन अल्कोहल, मांस, मछली आदि चीज़ों के सेवन को वर्जित माना जाता है दोस्तों, इसलिए इन चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी हमें नहीं करना चाहिए। सातवां नंबर है, पितरों की आत्मा की शांति के लिए तर्पण एवं उपवास ज़रूर करें और किसी गरीब व्यक्ति को दान दक्षिणा दें। अमावस्या के दिन दान का भी बहुत महत्व होता है। आठवां नंबर है, इस तिथि को राहु और केतु की उपासना विशेष फलदायी होती है। इनकी उपासना करने से जीवन में चल रहे सभी संकटों से मुक्ति मिल जाती है। आइए दोस्तों, अब आपको बताते हैं वैशाख अमावस्या व्रत का महत्व क्या है। इस दिन का महत्व शास्त्रों में बहुत अधिक है दोस्तों। इस दिन कई शुभ अनुष्ठान किए जाते हैं। अमावस्या तिथि पर कई लोग अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए श्राद्ध करते हैं। इस दिन पितृतर्पण, नदी स्नान और दान आदि करना अधिक फलदायी माना जाता है। इतना ही नहीं, ये तिथि पितृदोष से मुक्ति दिलाने में भी सहायक मानी जाती है। इसलिए ये तिथि पितृ संस्कार के लिए बहुत शुभ मानी जाती है दोस्तों। दोस्तों, आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। And also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आप सभी को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। राधे राधे एवरीवन।